दोस्तों बात कह रहें तो यहां पे जो 2021 है वो आदे से आदे खतक हो चको और अभी 6 महीने से कम समय बचाए जिसमें 2022 हो जाएगा लिकन इन 6 महीने के अंदर काफी कमाल कमाल के काफी इंट्रस्टिंग फोंसे जो लॉंच हो सकते हैं का अगर मैं बात करू एपल की गूगल की OnePlus की, Samsung की, सभी companies अपने second half के अंदर जो 2021 के वहाँ पर काफी exciting phones को launch करने वाली है और यहां पर बात करने वाले इन ही कुछ phones के अंदर जो आपको यहां पर देखने को मिल सकते हैं वीडियो कर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक करने वाले चैनल को यहां पर सबस्क्राइब कर लेना सबसे पहले बात करने वाले 2021 की most awaited phone की मैं बात करूँ iPhone 13 की September mid में इसका launch वो almost confirm हो रहा और इस बार iPhone 12S इसका नाम हो सकते और बात ही है कि यहां पर प्रो मॉडल के इंदर फाइनल इस पार 120 हर्स का रिफ्रेश्ट वाले डिस्प्ले देखने को मिलेगा बिल्कुल इसी के साथ ही बात करें तो एपल की आइफोन 13 में क्या रहता है लेकिन आइफोन 13 के साथ साथ एक और फोने जो सेप्टेमर के में बहुत ही जल्दी लाँच हो सकता है वो है वन प्लस की 9T स्रीज अब देखा तो 9T स्रीज में सिर्फ 9T आया गा 9T प्रो औरेडी कंफर्म है कि नहीं आने वाला है सिर्फ 9T दे 120Hz का LTPO डिस्प्ले हैसल ब्लेट का कैमरा हो गया 65W की चारजिंग हो गई यह सारे कुछ जो फीचर्स रहते जो 9 Pro में एक्स्क्लूजिफ थे बस उसमें से कुछ चीज़े उठके यहां पर आ जाएंगी इसके साथ ही बात कर तो स्नैप डरगन 888 प्लस के आने की संभाबना अब यह जो आपको देखने को होन सकता है वन प्लस 90 में लेकिन बात कर तो वन प्लस के तरफ से 90 अक्यला फोन ने होगा इसके अंदर नौड 2 भी आने वाला है रिसेंट्ली नौड 2 लीक हो गया था मीडिया टेक डेमेंसिटी 1200 के साथ यह फोन आने वाला है यह यह भी काफ इससे भी सस्ता आपको देखने को मिलेगा बिल्कुल यानिकी एक और फोन आने वाला काफी कम कीमत में नौड की तरफ से यह भी काफी है और एक अंदर की बाद बताओ आपको नौड फोन काफी जल्दी लॉंच हो सकता है पतब जुलाई के आइंड तक क्योंकि यहां पर इसका जो इंपोर्ट होता है यूनिट्स का काफी सारी चाइना से इंडिया में आचो की टेस्टिंग वगरा के लिए और बहुत ही जल्दी इसका प्रोडक्शन होता है वो इंडिया में शुरू हो जाएगा उसके बाद लगता है कि नौड भी देखने को मिलेगा और इसके अंदर बात यह है तो इसके जो कीमत है वो लगों को पच्चेस से 30,000 के रौंड होगी और डेफिनिटली स्नैब्रगन 778 के साथ रियल्मी भी अपने एक नया फोन निकाल सकती है जिसका कोडने में नो नहीं हाप एक क्विक सिल्वर रखा है लेकिन अभी पता नहीं क में जीटी फ्लेक्शिप वह अशाद एक से दो महिने में देखने को मिल जाये इसके साथ रियल्मी जीटी का कैमरा फ्लेक्शिप भी आने वाल है जहां पे लोग कोडैक नाम की कंपनी के साथ यह लोग पार्टनर्शिप कर रहे है जो कैमरा बना थी थी एक जमाने के अंद तो डेफिनिटली बात की जाए तो Realme के एक दो जो flagship level के फोन से उन देखने को मिलेंगे लेकिन एक बात बता सकता हूं Realme के फोन के बारे में के अंदर आपको देखने को मिल सकते हैं इसके साथी बात करें तो यहां पर रियलमी 9 irre सिरीज भी आ सकती सेप्टेंबर तक क्योंकि देखा तो रियल्मी एट सिरीज को रैड्मी नोट 10 सिरीज से काफी तगड़ा कॉम्पेशन था और रैड्मी नोट 10 प्रो जिस एक चीज में आगे निकल गया था वहां पर रियल्मी एट प्रो पीछे रह गया था वह ता 120 हर्ट देना उनके सकसेसर आएंगे लेकिन वो शायद उनके अंदर सीरीज या ब्रेंडिंग के अंदर कोई चीज़ कर ले और यहां पर कुछ नए ने फोन भी आपको देखने को मिल सकते हैं नए स्रीज के अंदर यहाने की आने आने वाले 6 मिनी के अंदर जो रियल्मी काफी वाला है जो कि होगा Snapdragon 870 के साथ और यह जो Snapdragon 870 वाला फोन होगा यह पुराना यह सब ने होने वाले एक नया फोन होगा यह फोन इंडिया में आगा तो इसकी क्लीमत लापत 30-30,000 रुपे जाएगी लेकिन यह फोन जल्दी नहीं आने वाले एक दो महिने तीन महिने तक वेट कर लीजे ऑक्टोबर तक इन फोन का जो लांच वापको देखने को मिलेगा औ और इसके साथ ही बात करें सैमसंग के बारे में तो सैमसंग के भी कुछ ऐसे फ्लैक्षिप लेवल के फोन से लांच होने वाले आपनी एस इरीज एंटी और तेक एक जो फोन आपको देखने को बुल सकता है वो है गोगल का पिक्सल लेकिन पिक्सल 6 के साथ एक प्रॉब्लम यह कि पिक्सल 6 इंडिया में आने के प्रॉब्लम काफी कम है औरेडी गोगल ने कंफर्म कर दिया है पिक्सल 5 से यूएस जपैन के अंदर जाएगा इंड लेकिन अगर यह आता है थोड़ा से एकस्पेंसर फोन होगा 60-70 तक जाएगा एक फोन लेकिन बात यह कर आये तो काफी अच्छा है लेकिन आने की प्रॉब्लम यह यह लेकिन अगर इसके बार में बात करूं तो असुछ के बारे में यही कहानिय कि कुछ पता नहीं कि वह आएगा की नहीं आएगा यहां मैं असुस के 8Z के बारे बात करूँ पहले उन्हों ने बोला था असुस का जैन फोन इट है इंडिया में 8Z नाम से आपको देखने को मिलेगा काफ़ी अच्छी चीज़ है लेकिन प्रॉब्लम पता है कि अभी तक इस फोन का जो कुछ भी इंटी कन्फरमेशन नहीं कि आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि तब तक देखा जा तो आलरेडी या लोग आरो जी फोन का एक और सकसेस है रहे वो भी आने वाला है जिसके बारे में शायद कहा जा रहे कि वो आपको इंडिया में देखने को मल सकते हैं वीवो की लिए भी काफी अच्छी चीज हो सकती है क्योंकि यहां पर वीवो की एक सेवंटी सीरीज सेप्टेमबर के अरौन या फिर ऑक्टोबर से पहले पहले लांच हो सकती है एक्जेक्ली बात किया तो अभी आईपेल दोबार से जब यूए के अंदर शुरू होगा न और वन प्लस से बेटर कैमरा भी डिलीवर कर दिया था और उम्मीद है कि X70 सेरीज में कैमरा को और अच्छे तरीके से डेपलप करेंगे और शायद सभी फोन के अंदर जो गिंबल टेक्नलोजी होती है अगर वो अगर इंप्लीमेंट करें फिर तो काफी जादा मजा जाए हैं मतलब मी स्रीज के भी कुछ फोन से जो आपको देखने को मल सकते हैं लेकिन ओविसली रेडमी 10 में भी कम से कम चार पांच फोन तो आने ही वाले हैं पोको के अंदर भी और भी काफी सारे फोन होंगे तो यहां यह भी कुछ फोन से और इसी के साथ ही बात करूं में बैठी हुएं अगर यह लोग अपना 5G फोन अगर अपने कुछ अच्छे फोन अगर जल्दी से जल्दे करें डिड्यूस करें जैसे उन्होंने आल्रेडी प्लान कर रखा है तो यह काफी अची चीज होगी क्योंकि पिछली बार जब इन नोट बना आया था तो को धूम ब स्पेक्रम डिसाइड करके उसके उपर बिट करेंगी और जब एक पर स्पेक्रम डिसाइड हो जाएगा ना उसके बाद चो कंपनी जैंहा उस पाटिकुलर स्पैक्रम को ध्यान में रखके जात से जादा थाद 5G फोनस निकालेंगी यानि कि ऑल्रेडी सेकंड आफ में जो म वीडियो कर आप लोगों को पसन है तो लाइक कर लेना चैनल को सब्सक्राइक कर लेना थैंक को आपको वीडियो देखने के लिए मैं आप सुन दो नेक्स्ट वन में गुड़ बाई